हरियो मेरे नाम गीता वीरा मिर्चंदानी माहीम से सिंधी सेंटर से हूँ अब से आज एक अनुभाव शेयर करना चाहती हूँ बच्पन में बहुत सुनते हैं कि हाँ भगवान है यही बात का एहसास मुझे जब बापू मिले बापू के मिलने से मुझे यह एहसास हुआ कि बापू एक शक्ती है वो शक्ती जो हमारे साथ उटते बैठते चलते फिरते हमारे हमीशा हमारे साथ रहती है एक यह अनुभाव हुआ मुझे बापो के किपास में 2003 से आ रही हूँ और जब 2004 दादा के पास में गई थी मेरे प्रॉब्लम्स लेकर तो दादा ने कहा था रामरक्षा स्तोत्र प्याट पढ़ा करो रोज आप यह पढ़ेंगे आपके प्रॉब्लम्स दीरे दीरे कम हो जाएंगे यही सोचकर रोज पढ़ती रही यह किताब पुस्तिका में और जब ऐसे पढ़ा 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 और एक बार ऐसे हुआ कि वो पुस्तिका एकदम होतनी है लेकिन होतानी था एकπά जब मैं लांज के लिए बैट रही थी खौना खौने के लिए तो वही पुसीका मेरे बैग में थी और मेरे हाथ में आ गई, जब मैंने उस पुसीका को देखा, मैंने कहा बापू, आज आमाला हे घ्याइचस चाहे, नक्की, ऐसे करके मैंने पुस्तक बैग में रख दिया, और खाना खाया, उसके पाद बिला चलो, मेरे कलीक और एक बापू भग थी मेरे साथ में, हम तीनों जड़ा वॉक के लिए निकल गए, जोसे वॉक के लिए हम निकले, थोड़े कदम में आगे गई, सड़िनली मुझे अचानक एक अचीब सा एहसास हुआ, मैं चलती गई, और सामने एक बहुत पुराना सा घर, घर जो बरसों से नहीं खुला हो, वो लॉक परा हुआ था, औ और उसके लॉक में एक सफेद पेपर पड़ा हुआ था, सफेद पेपर जो हमें जो सफेद दिखाई दे रहा था बाहर से, मैंने जो मेरी फ्रेंड मेरे बापु भक्त मेरे साथ चल रहे थी नंदिनी, मैंने उसका हाथ पकड़ा, मैंने बहुत नंदिनी मुझे वो लाकर लाकर दो वो पेपर मुझे चाहिए, तो नंदिनी हैरान हुई, मैंने मुझे वो चाहिए, मुझे कैसे भी लाकर दो, तो वो गई और वो पेपर मुझे लाकर दिया उसने, जब वो पेपर मेरे हाथ में आया, तब तक मुझे पता नहीं था कि मैंने ये क्यों मांगा पेप पर क्या था इसमें एक पुराने से घर में पेपर पड़ा हुआ है मुझे क्यूं चाहिए था लेकिन जब वो पेपर मेरे हाथ में आया सफेद पेपर और मैंने उसे खोला बंदा हूँ और क्या निकला उसके अंदर राम रक्षा स्तोत्र की पुस्तिका अब ब्रैंड न्यू कॉपी और राम रक्षा स्तोत्र और मैं आपको दिखाना चाहूंगे मैं अपने साथ लाई हूँ आपको वही पुस्तिका हमें आज दिखाना चाहती हूँ कि बापु की कृपा बापु किस तरह हमारे साथ है हमेशा अंबध्या श्री राम